इस देश का नाश कर रहे हैं, हिंदू मुस्लिम कर रहे हैं, ठीक है, अपने लोगों को उकसा के हिंदुओं को मरवा रहे हैं, अमानतुल्लाह खान जैसे लोग।
जो kejriwal कर रहे हैं, तो प्लीज़ अल्पसंख्यक को ना देके, चाहे वो सिख समाज हो चाहे हिंदू समाज हो, सबको इक्वालिटी देनी चाहिए।
kejriwal दिल्ली को मिनी पाकिस्तान बनाना चाहते हैं।
नमस्कार, the news 15 देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पुलकित शुक्ला। दिल्ली bjp अध्यक्ष आदेश गुप्ता ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करी। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने बहुत ही संगीन आरोप लगाए हैं aam admi party के ऊपर। दरअसल मामला ये है कि aam admi party ने एक आदेश जारी किया है जिसमें कहा गया है कि कोरोना संक्रमण से कई लोगों पर बहुत असर पड़ा था, जिसके बाद जो प्राइवेट स्कूलों में बच्चे पढ़ रहे हैं उनमें से अल्पसंख्यक बच्चों को, अनुसूचित जाति के और तमाम ऐसे पिछड़े वर्ग के बच्चों की एक साल की जो फीस है वो वापस करने के लिए प्राइवेट स्कूलों को यहाँ पर आदेश जारी कर दिया गया है। ऐसे में आदेश गुप्ता का कहना है कि क्या सिर्फ अल्पसंख्यक बच्चों पर ही कोरोना का असर था या फिर सिर्फ कुछ ऐसा वर्ग था जिसके ऊपर सिर्फ कोरोना का असर पड़ा, बाकी लोगों पर क्या असर नहीं पड़ा। तो सवाल ये कहीं ना कहीं वाजिब है कि सिर्फ एक विशेष समुदाय को kejriwal सरकार फ़ायदा क्यों पहुंचा रही है। और उन्होंने साथ साथ ये भी कहा कि aam admi party कहीं ना कहीं कांग्रेस के तर्ज पर काम करती हुई नजर आ रही है। जिस तरह से कांग्रेस ने आज़ादी के बाद सिर्फ एक समुदाय के लिए काम करते हुए नजर आई है, जिस तरह से उसी तरह से कहीं ना कहीं aam admi party भी एक ही समुदाय को तुष्टिकरण के तहत राजनीति करते हुए नजर आ रही है। aam admi party क्या सिर्फ एक समुदाय को फ़ायदा पहुंचाने के लिए काम कर रही है? क्या aam admi party तुष्टिकरण की राजनीति कर रही है? और सवाल ये भी है कि जिस आज के हालात ऐसे हैं कि aam admi party ने जितने भी मौलवी हैं, जितने भी मस्जिदें हैं, उन मौलवियों को यहाँ पर सैलरी देने का काम कर रही है, तो क्यों बाकी समुदाय के सैलरी क्यों नहीं? क्यों मंदिर के लोगों को समुदाय सैलरी क्यों नहीं? क्यों गुरुद्वारे में जो लोग काम कर रहे हैं उनको सैलरी क्यों नहीं? सिर्फ मस्जिदों में जो मौलवी काम कर रहे हैं उनको सैलरी क्यों मिल रही है? तो ये सवाल सारे हम जनता से जानेंगे और जानेंगे जनता से कि किस तरह की तुष्टिकरण की राजनीति यहाँ पर aam admi party करती हुई नजर आ रही है। क्या aam admi party कांग्रेस की बी टीम की तरह काम कर रही है? जानेंगे जनता से। सर, जिस तरह से kejriwal ने एक आदेश जारी किया है कि कोरोना को देखते हुए अल्पसंख्यक बच्चों की, छात्रों के कक्षा पहली से 12वीं तक के बच्चों की फ़ीस वापस करने की बात कही गई है, तो क्या कोरोना सिर्फ उन वर्ग के लिए था, बाकियों के लिए नहीं था? और आपको नहीं लगता कि कांग्रेस aam admi party सिर्फ एक समुदाय के लिए काम कर रही है, तुष्टिकरण की राजनीति कर रही है?
हाँ बिल्कुल कर रही है। एक्चुअली मैं इस चीज़ में ये कहना चाहूँगा कि सभी धर्म के लोग रहते हैं इसमें, सभी धर्म में अमीर भी है और सभी धर्म में गरीब भी हैं, तो ज़रूरी नहीं है कि एक पर्टिकुलर रिलीजन को उठाया जाए। इसमें हिंदू भी है, क्रिश्चियन भी है और सिख समाज भी है। तो मैं चाहता हूँ जितने भी गरीब से गरीब हैं, चाहे वो किसी भी रिलीजन को हो, तो इक्वलिटी सबके लिए होनी चाहिए, ठीक है। तो सबको ही समान का अधिकार देना चाहिए, ना कि अल्पसंख्यक को। ठीक है, धन्यवाद।
जी अच्छा, एक बात बताइए, kejriwal सरकार दिल्ली के अंदर जितने भी मौलवी हैं मस्जिदों के, उनको तनख्वाहें दे रही हैं, तो क्या आपको नहीं लगता कि सिर्फ उनको तनख्वाहें दी जा रही है? गुरुद्वारे में भी लोग काम करते हैं, मंदिर में पुजारी भी काम करते हैं, क्या उनके परिवार नहीं है?
देखिए, गरीब से गरीब पुजारी भी है, वो सिर्फ मंदिर की पूजा करता है और सिख भी करता है, लेकिन इक्वालिटी की बात आती है तो सबको समान का अधिकार देना चाहिए, ठीक है। सबको, चाहे अल्पसंख्यक हो चाहे हो, अगर अल्पसंख्यक को दे रहे हो तो हिंदू समाज को भी देना चाहिए। तो मैं यही कहना चाहूँगा कि जो kejriwal कर रहे हैं तो प्लीज़ अल्पसंख्यक को ना दे के, चाहे वो सिख समाज हो चाहे हिंदू समाज हो, सबको इक्वालिटी देनी चाहिए।
अच्छा, आपको नहीं लगता कि एक विशेष समुदाय को लेकर kejriwal का ज़्यादा प्यार रहता है? क्योंकि जब बुलडोज़र चला तो आपने सुना होगा, बुलडोज़र दिल्ली के हर कोने कोने में चला, सभी धर्मों पे चला। बुलडोज़र ने ना कोई धर्म देखी ना कोई जात, सिर्फ इन लोगों को ही kejriwal ने कहा कि सिर्फ मुस्लिम, और इनके जो aam admi party के विधायक थे ओखला से अमानतुल्लाह खान, उनका ये कहना था कि सिर्फ एक समाज को टारगेट किया जा रहा है। इस पर क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, जैसे बुलडोजर बाबा की बात है और चाहे वो kejriwal सरकार जो भी कर रही है, लेकिन इक्वालिटी की बात है, चाहे वो हिंदू धर्म कोई भी, जिसके लिए जो गलत है वो गलत ही है, ठीक है। ये नहीं है कि अल्पसंख्यक ये है हिंदू वो है, बराबर चाहे जस्टिस जो भी करना है वो इक्वल ही होना चाहिए, सबको बराबर का ही जस्टिस मिलना चाहिए। चल
आपके घर में भी बच्चे होंगे, पढ़ाई कर रहे होंगे, तो उनके लिए आप क्या मांग करेंगे?
देखिए, मांग यही करेंगे कि इंडिया में सबसे इम्पोर्टेंट क्या चीज़ है कि हेल्थ और एक एजुकेशन। अगर हेल्थ अच्छी होती है, अगर हेल्थ में हमें फैसिलिटी मिलती है तो ऑब्वियसली बात है एजुकेशन में भी वही इक्वालिटी मिलनी चाहिए। तो एजुकेशन भी हमें प्रॉपर मिलनी चाहिए, चाहे वो गरीब हो या अमीर हो, किसी भी लेवल का, किसी भी वर्ग का हो।
अच्छा, जिस तरह से उन्होंने कहा कि अल्पसंख्यक के बच्चों को यहाँ पर फीस में वापस किया जाए, तो आपको नहीं लगता कि जो आपने भी फीस भरी है अपने आप घर में जो बच्चे हैं वो जो पढ़ रहे हैं उनकी भी फीस होनी चाहिए? क्योंकि कोरोना ने आपके परिवार को भी कहीं ना कहीं परेशान किया होगा, आपका भी काम धंधा चौपट हुआ होगा।
बिल्कुल बिल्कुल, कोरोना की वजह से देखिए सबका ही काम जो है बिल्कुल ही बुरी तरह से ठप हो चुका है, ज़रूरी नहीं है, और महंगाई भी ऊपर बढ़ती जा रही है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल सरकार को ये स्टेप लेना चाहिए कि जो फीस है फीस कम कर देनी चाहिए, और जो भी स्कूल्स में जो भी टीचर जो फीस ज़्यादा बढ़ाता है तो उसके ऊपर एक्शन करना चाहिए गवर्नमेंट को इस चीज़।
kejriwal की सरकार की इस रणनीति पर सिर्फ एक समुदाय को लेकर जो ये प्यार उमड़ के आता है बार बार, उस पर क्या कहेंगे आप?
देखिए, kejriwal सरकार को काम तो चलो मुझे नहीं पता एक्चुअली, लेकिन समानता का अधिकार सबको, सबको समान लेके चलना चाहिए और सबको साथ में लेके चलना चाहिए बस।
कांग्रेस जिस तरह से आज़ादी के बाद कांग्रेस ने एक समुदाय को टारगेट करके काम किया, उसी तरह kejriwal भी काम कर रहे हैं, सिर्फ एक समुदाय को फ़ायदा पहुंचा रहे हैं, तुष्टिकरण की राजनीति कर रहे हैं।
देखिए, तो शुरू से kejriwal जी का रहा है दिल्ली में किस तरीके से वो नाजायज़ मस्जिदें बनवा रहे हैं, मज़ारें बनवा रहे हैं, और ना जाने कितने नाजायज़ रोहिणियों को उन्होंने यहाँ बसा दिया, कितने बांग्लादेशियों को यहाँ आपके शाहीन बाग में बसा दिया। तो ये राजनीति कर रहे हैं kejriwal जी, एक विशेष समुदाय का पूरा ध्यान रखते हुए। बिल्कुल एक होता नहीं है कि एक प्यारे बेटे की तरह अपनी गोद में बैठा ले kejriwal जी, उन लोगों को चल रहे हैं।
और जिस तरह से मौलवियों को यहाँ पर सैलरी दी जा रही है, बात करें अगर हिंदू मंदिरों की, तो मंदिरों में भी पुजारी हैं, उनको भी सैलरी मिलनी चाहिए। ग्रंथ साहिब की सेवा के लिए भी गुरुद्वारे में लोग हैं, उनको भी सैलरी मिलनी चाहिए।
बिल्कुल, जिस
सिर्फ एक समुदाय के लिए इतना प्यार क्यों?
देखिए, एक समुदाय के लिए प्यार इसलिए है कि दिल्ली में जिस तरीके का आप देख रहे हैं 2020 में जो वो हुआ था, दंगे हुए थे, उसमें उनका पार्षदी ताहिर हुसैनी मेन मुखिया था, ठीक है। जितने भी पत्थर चलाए जाते हैं, जितने भी आपके अभी यहाँ पर जहांगीरपुरी में जो पत्थर चलाए गए, गोलियां चलाई गई, वो कौन था? aam admi party का। तो kejriwal जी उन्हीं का सपोर्ट करते हैं क्योंकि वो लोग kejriwal जी के लिए लड़ते हैं, देश को, हिंदुओं को मारने का काम करते हैं। तो kejriwal के लिए बहुत प्यारे हैं। और देखिए, चाणक्य जी ने अपनी नीति में एक बात कही थी कि जिस राज्य की प्रजा लालची होती उसका राजा ठग होता है। जिस तरीके से दिल्ली की जनता ने फ्री बिजली पानी के चक्कर में एक ठग को यहाँ कुर्सी पे बैठा दिया है, जो सिर्फ दिल्ली के अंदर हिंदुओं की हत्या करा रहा है, अपने लोगों से, मुसलमान लोगों से हिंदुओं की हत्या करा रहा है।
और जिस तरह से अभी शाहीन बाग में या जहांगीरपुरी में बुलडोज़र की कार्रवाई हुई, उसमें भी सिर्फ एक समुदाय को दिक्कत हुई। आपने सुना होगा अमानतुल्लाह खान का नाम, ओखला के विधायक हैं, उन्होंने बुलडोज़र नहीं चलने दिया गया और वो ये बयानबाजी करते हुए नजर आए कि सिर्फ एक समुदाय को टारगेट किया जा रहा है।
हाँ, जेल में है।
हालांकि बुलडोज़र जब चला तो उसने सभी समुदाय के लोगों की दुकानें जिसने भी अतिक्रमण किया था उनको हटाया।
देखिए, अमानतुल्लाह खां विधायक के साथ साथ एक हिस्ट्री सीटर भी है, बैड कैरेक्टर है, इसको अभी कोर्ट ने ही जेल भेज रखा है, ठीक है ना। तो अमानतुल्लाह खां जैसे ही लोग इस देश का नाश कर रहे हैं, हिंदू मुस्लिम कर रहे हैं, ठीक है, अपने लोगों को उकसा के हिंदुओं को मरवा रहे हैं अमानतुल्लाह खां जैसे लोग। तो ये गद्दार हैं, हिंदुस्तान के गद्दार हैं जो यहाँ का खा रहे हैं। आप देखिए, आयुष्मान योजना में क्या मुसलमान लाभ नहीं लेता? ठीक है, क्या शौचालय में मुसलमानों ने नहीं लिया? क्या राशन मुसलमान नहीं लेता? और इतनी सारी योजनाएं जो प्रधानमंत्री की चलती, क्या उसमें मुसलमान वो नहीं लेता योजनाओं का लाभ? लाभ खाओगे भी यहीं का और गुर्राओगे भी यहीं पे, ये गलत है। खा रहे हो तो औकात में रह के खाओ और गुर्राना छोड़ो। जी,
kejriwal जिस तरह से तुष्टिकरण की राजनीति कर रहे हैं उस पर आप क्या कहेंगे? kejriwal सही कर रहे हैं या जो लोग को भ्रमित करके सिर्फ एक समुदाय को टारगेट करना, बाकी लोगों भी तो।
kejriwal दिल्ली को मिनी पाकिस्तान बनाना चाहते हैं। वो बस ये चाह रहे हैं यहाँ से हिंदू ख़त्म हो और मुसलमान और ज़्यादा वो हो, और दिल्ली को इस्लामिक सिटी बनाना चाहते हैं kejriwal. उनकी नीति पे वो काम कर रहे हैं, ठीक है। उन मौलवियों को सैलरी दे रहे हैं, ठीक है, मौलवियों को सैलरी दे रहे हैं, महंतों को, पंडितों को घंटा पकड़ा रखा है। तो kejriwal जी देख सकते हैं आप किस तरीके से यहाँ दिल्ली में दारू फ्री, एक के साथ एक फ्री, शिक्षा का पता नहीं, अस्पतालों का पता नहीं, पर हाँ शराबियों के लिए एक बोतल के साथ एक बोतल जरूर जरूर आपको दिल्ली में फ्री मिलेगी kejriwal जी के शासन में। और यही पंजाब में भी करने वाले हैं, जहाँ कहते हैं कि नशा खत्म करने वाला, तो kejriwal जैसे लोग नशा खत्म नहीं कर सकते, उसको बढ़ा सकते हैं इसी तरीके के ऑफर देके।
अच्छा, अभी इनकी सरकार ने एक फैसला और भी लिया है, कहा गया है कि दिल्ली में अब रात के 3 बजे तक बार खुला रहेगा, शराब परोसी जाएगी। इस पर दिल्ली पुलिस ने पत्र भी लिखा चिंता जाहिर करते हुए कि महिला सुरक्षा, सड़क दुर्घटना भी हो सकती है।
देखिए, 3 बजे तक पहले बार खुलते थे, क्या हुआ दिल्ली में? निर्भया जैसा कांड हुआ। तो अगर kejriwal जी वही कराना चाहते हैं, ठीक है, क्योंकि उस रात में 3 बजे उनकी बेटी नहीं जाएगी क्लबिंग करने, ठीक है, यहाँ के लोग जाएंगे, किस तरीके से नशे में लोग गाड़ियाँ चलाएंगे और कितने सड़क पे जो मासूम हमारे भाई लोग हैं कैसे उनके ऊपर गाड़ियाँ चला के निकालेंगे। तो ये देखे, नशे को बढ़ावा देना, ठीक है, पश्चिमी सभ्यता को बढ़ावा देना, इन सब का कार्य kejriwal जी कर रहे हैं और उनकी सरकार कर रही है, उनके विधायक कर रहे हैं, अनपढ़ विधायक कर रहे हैं।
धन्यवाद।
जाना आपने यहाँ पर किस तरह की राय निकल के आई kejriwal सरकार के लिए। और भी लोग हैं, जानते हैं उन लोगों से कितना असर उनके इस फैसले पर उनकी ज़िंदगी पर पड़ रहा है। अंकल जी, kejriwal सरकार ने एक फैसला जारी किया है, उसमें कहा गया है कि जो पहली से 12वीं की क्लास के छात्र हैं, अल्पसंख्यक समाज के, सिर्फ अल्पसंख्यक समाज के बच्चे, उनकी एक साल की फ़ीस वापस करनी होगी प्राइवेट स्कूलों को।
हाँ जी, यस। हाँ जी। अच्छा सर। हाँ जी। अच्छा सर।
तो आपको नहीं लगता कि सिर्फ एक समुदाय को टारगेट करके फ़ायदा पहुंचा रही है aam आदमी पार्टी, सिर्फ एक समुदाय को अपने प्यार दिखा रही है?
देखो, अगर तो गवर्नमेंट ने बेनिफिट देना है ना, सबको बराबर दे। ज़रूरी नहीं है भी वो क्या कहते हैं कि जो मतलब मुस्लिम उसको ही दे, सबको बराबर चाहिए बेनिफिट। गरीब तो हिंदुओं में भी बहुत हैं, तो सबको देना चाहिए। अच्छा, मैं तो कहता हूँ अगर वो मोदी गवर्नमेंट जो है, जैसे क्या कहते हैं कि ज्ञानपति मास्क है, वो लिबरेट, मतलब उसका चल रहा केस, अगर तीनों जगह लिबरेट हो जाए ना तो हम उसके भी फुल सपोर्टर हो जाएंगे। एक तो मतलब कृष्ण जन्मभूमि है ना, वहाँ भी मस्जिद बनी हुई है, अयोध्या तो सेटल हो गया है, <laughs> तो ये दो भी अगर सेटल हो जाए ना, और हमें कुछ नहीं चाहिए मोदी गवर्नमेंट से, बस।
अच्छा, kejriwal जिस तरह से एक समुदाय के लिए प्यार दिखा रहे हैं, मस्जिदों के जो मौलवी हैं उनको सैलरी है, बाकी लोगों को मंदिरों में भी पुजारी हैं, गुरुद्वारे में भी ग्रंथी की सेवा करने वाले लोग हैं, उनको भी सैलरी नहीं है, सिर्फ एक समुदाय को सैलरी बांट रहे हैं।
हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी। हाँ, वो भी गलत बात है, सबको बराबर करना चाहिए, बेनिफिट देना है तो सबको बराबर दें, चाहे हमें डायरेक्टली इफेक्ट नहीं है, लेकिन हमारी यही राय है अभी सबको बराबर बेनिफिट मिले।
अच्छा, तो kejriwal जो ये राजनीति कर रहे हैं, इस पर आप क्या कहेंगे, क्या कहना चाहेंगे kejriwal की राजनीति पर?
हाँ जी। देखो <laughs> kejriwal चलो बिजली पानी तो सबके लिए फ्री कर रहे हैं, ये थोड़ा ठीक नहीं है, मतलब जो अब प्रेजेंट स्टेप है उनका, भाई मौलवियों को ही सैलरी देनी है, दूसरों को नहीं देनी।
आपने बोला कि मौलवियों को सैलरी दी जाती है। हमारे ऐसे यूपी से, बिहार से आए हुए कई गरीब ब्राह्मण हैं जो मंदिर में पूजा पाठ करते हैं। उनकी जो सैलरी है मंदिर से मिलती है 2500 रुपये, 3000 रुपये, इससे ज़्यादा उनको कोई इनकम नहीं मिलता। लेकिन kejriwal सरकार उनकी तरफ कोई ध्यान नहीं दे रही है। तो आप समझ सकते हो कि वो अपना खर्चा कहाँ से चलाएंगे। ये जो मंदिर में पुजारी है, पूजा पाठ करता है, लोग यही सोचते हैं कि भाई इसके पास बहुत अच्छा खासा पैसा होगा, बहुत अच्छे से अपनी ज़िंदगी गुजार रहा होगा। लेकिन वो 3 महीने 2020 के 3 महीने जो लॉकडाउन के थे, सिर्फ उस पुजारी को पता था कि उसका घर का खर्च कैसे चल रहा है और उनके बच्चों को पता था कि कैसे उनका खर्चा चल रहा है।
अच्छा, ये बताइए कि आपके घर में भी बच्चे होंगे, उनकी भी फ़ीस आप लोगों ने लॉकडाउन के दौरान जमा करी होगी, लेकिन सिर्फ यहाँ पर एक समुदाय के बच्चों को फ़ायदा पहुँचाया जा रहा है, सिर्फ एक समुदाय के लोगों की फ़ीस वापसी है।
हाँ,
क्या आप लोगों को भी पैसों की दिक्कत रही होगी कोरोना काल के समय में, तो आप लोगों की तो फीस वापस होनी चाहिए।
तो वही चीज़ तो मैंने आपको बोला।
कि भाई हमारे घर में भी बच्चे हैं, हम भी <clears throat> चलो SC ST नहीं है हम, या मुस्लिम समुदाय के नहीं हैं, हमारी गलती क्या है, हम दिल्ली में हैं और एक जनरल कैटेगरी में आ जाते हैं, गलती हमारी बस इतनी है। अगर हम भी SC ST होते, और आपको मैं बताना चाहूँगा SC ST और मुस्लिम जिनकी बिजली मुफ्त है, पानी मुफ्त है, और <clears throat> यहाँ तक कि महीने का राशन भी मिल जाता है। आप इधर चले जाओ ओखला साइड, वहाँ उन मुसलमान का मुसलमानी एरिया पूरा, वहाँ उनको बिजली में मुफ्त में मिल रहा है, पानी मुफ्त में मिल रहा है, और घर में एसी भी लगा हुआ है, घर में एसी भी लगा हुआ है, लेकिन उनका सब कुछ फ्री है
और फीस भी उनकी वापस हो रही है।
और फीस भी वापस हो रही है। तो आप इसके बारे में राजनीति ही है और क्या कर सकते हैं
तो क्या कहना चाहेंगे kejriwal से आप?
भाई। आप कहीं पढ़े लिखे एरिया में जाकर देखो, ऑटो अलावा जहां ऑटो या झुग्गी झोपड़ी ज़्यादा है वहां पता मत करो आप कि आप इस साल किसको जिताओगे, किसको वोट दोगे। किसी पढ़े लिखे इंसान से पूछो तो यहाँ उस kejriwal की सरकार डगमगा रही है, पूरे अच्छे से डगमगा रही है, वो इस बार नहीं आएगी।
किस तरह से kejriwal सरकार को देख रहे हैं, कहीं ना कहीं सोचने का विषय ज़रूर है। और सिर्फ एक समुदाय को जिस तरह से kejriwal सरकार फ़ायदा पहुंचा रही है, ये भी कहीं ना सोचने का विषय है, क्योंकि जिस तरह से आप लोगों ने अपने खून पसीने की कमाई से एक फ़ीस भरी थी और जिस तरह से सिर्फ एक समुदाय के लोगों को यहाँ पर सैलरी kejriwal सरकार दे रही है, तो ये सोचने का विषय है कि सिर्फ एक समुदाय के लिए प्यार इतना क्यों है। आज के इस शो को जिस तरह से नेताओं की लंका लगाई लोगों ने और लोगों ने जो सवाल खड़े किए वो कैसे लगे आपको, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए।